मैंने तो देने mutual fund को 50,000 रुपे लेकिन मेरे bank में पैसे नहीं है businessmen के साथ ऐसा बहुत बार होता है बहुत बार होता है और इसके बाद इसके बाद एक जो आपने स्टीप वर्ड यूज के स्टीप में कभी और चर्चा करेंगे स्टीप में चर्चा करता हूँ स्टीप बड़े कमाल की चीज है systematic transfer plan माल लो इसको आप और यह क्या करता है यह कैसे काम करता है for example आप बिजनस्मेन हो आप बिजनस्मेन हो तो आपके पास जो है किसी महीने बहुत पैसा आता है किसी महीने कम पैसा आता है लेकिन आप SIP, SIP तो I hope हमारे सारे subscribers समझते होंगे systematic investment plan जो मारा होता है तो आप SIP में बढ़ना नहीं चाहते है आपको डर लगता है कि यार हो सकता है किसी महीने मेरी SIP आज़ए मेरे पास पैसा ही ना पढ़ा हूँ मैंने तो देने mutual fund को 50,000 रुपे लेकिन मेरे बैंक में पैसे नहीं है businessmen के साथ ऐसा बहुत बार होता है चाहिए को करोड़ो वाला businessmen क्यू ना हो उसके पास हो सकता है कभी कभी बैंक में पैसे ना हो तो वो लोग STP का यूज़ कर सकते है वो liquid funds जो होते हैं debt funds जो होते हैं उनके अंदर अपना जितना में पैसा आता है वो पार्क कर दे महाँ पे और उसके बाद वहां से SIP बनवा दे कि वहां से पर मंद जो है कमांट वहां से निकलता रहे इससे double advantage होगा एक तो SIP पे आपको liquid fund पे भी आपको छोड़ा बहुत interest मिलते रहेगा प्लस आपका वैसा automated mode में जो है वो equity funds के अंदर जाता रहेगा जहां से आप लोगों को फिर return generate कर सकते हैं